नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, अगर आपके ऊपर भी चल रही है शनि की महादशा तो मित्रों आपको जरूर मिलेंगे यह तीन संकेत। साथ ही मित्रों, आपको क्या सावधानियां बरतनी है, किन उपायों को करना है, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। मित्रों, वीडियो अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाली है। आप सभी से विनम्र अनुरोध कर रहे हैं कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। साथ ही मित्रों, जो भी भक्त वीडियो को सबसे पहले लाइक करेगा और कमेंट बॉक्स में तीन बार जय शनिदेव, जय शनिदेव, जय शनिदेव लिखेगा, शनिदेव उनकी हर मनोकामना पूर्ण करेंगे। तो मित्रों, ध्यान से सुनिएगा कि शनिदेव, जिन्हें सूर्य भगवान और उनकी पत्नी छाया के बेटे माने जाते हैं और इनको कर्म फलदाता की उपाधि प्राप्त है। मित्रों, वह लोगों को उनके काम के अनुसार फल देते हैं, यानी कि अगर आप अच्छे कर्म करते हैं तो अच्छा फल और बुरा कर्म करते हैं तो बुरा फल। वैसे ये भी बता दें कि किसी की कुंडली देखकर शनि की महादशा का पता लगता है, पर कुछ वजहों के चलते ये समझ नहीं आता है कि शनि की साढ़े साती है, ढैया है या फिर शनि की दशा चल रही है। ऐसे में मित्रों, हम आपको कुछ ऐसे संकेत बताने वाले हैं जिन्हें जानकर आप पता कर सकते हैं मित्रों कि कहीं आप पर भी तो शनि की महादशा नहीं चल रही है। क्योंकि मित्रों, अगर आपके ऊपर भी शनि की महादशा चल रही है तो आपको भी अनेक प्रकार के कुछ दुख, कुछ ऐसे संकट देखने को मिलेंगे जो आपको पहले कभी नहीं दिखे थे। तो मित्रों, आप अपनी हाथ की हथेलियों को चेक करिए। मित्रों, अगर आपकी हथेलियों का रंग बदल रहा है, जैसे कि हाथ की रेखाओं में कहीं नीलापन तो कहीं कालापन नजर आ रहा है, या इस रंग के आपको धब्बे नजर आ रहे हैं, तो इसका मतलब है मित्रों कि शनि का प्रकोप आप पर शुरू हो गया है। वहीं शनि के कमजोर होने पर माथे की चमक गायब हो जाती है और माथे पर कालापन साफ नजर आता है। इसलिए मित्रों, आज ही अपनी हाथों की इन हथेलियों को चेक करिए, कहीं मित्रों आपकी हाथों की हथेली पर भी नीला या काला रंग तो नहीं है। साथ ही मित्रों, यह तो था पहला संकेत। मित्रों, वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी है, तो आप वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा। मित्रों, शनि की दिशा के समय, जी हाँ ध्यान से सुनिएगा कि शनि की दशा के समय आंखों के नीचे कालापन, गालों पर कालापन, नाखूनों का कमजोर होकर टूटने लगना, जी हाँ मित्रों, और वहीं अगर आपके घर परिवार में आपका लगातार लड़ाई झगड़े हो रहे हों, वहीं भी शनिवार के दिन या आपको कुछ ज़्यादा ही गुस्सा आना शुरू हो जाए तो हो सकता है कि आप पर शनि की दशा चल रही है। इसके लिए मित्रों आपको अपनी कुंडली दिखाकर उपाय करना होगा। मित्रों अगर आपके ऊपर शनि की महादशा चल रही है तो आप अपने आसपास के किसी ज्योतिषी सलाह से सलाहकार ले सकते हैं और जान सकते हैं, और वही आपको उपाय भी बताएंगे आपकी कुंडली के अनुसार। मित्रों वीडियो के अंत में भी हमने कुछ उपाय बताए हैं जो आप जरूर आजमाइएगा। साथ ही मित्रों बात करेंगे कि शनि की महादशा से आप कैसे पहचान सकते हैं। मित्रों ये तो हमने दो संकेत बताए हैं। अब आपको बता दें कि शनि के विपरीत होने पर हर किसी से विवाद होता है, यानी कि मित्रों आप किसी से भी विवाद करने लग जाते हैं। आपके बनते हुए काम, यानी कि आप उस काम को बनाने ही वाले हैं और एकदम से वह काम बिगड़ जाते हैं। और किसी भी काम में आपको सफलता पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है, आपको एड़ी से लेकर चोटी तक का जोर लगा देना पड़ता है। वहीं मित्रों आपके दुश्मन आगे बढ़ जाते हैं पर आप वहीं पर रह जाते हैं। लोग आपकी कई बातों का कुछ और मतलब निकालने लगते हैं और बेवजह मानसिक तनाव, शरीर में शक्ति नहीं रहना, ये सभी चीजें शनिदेव की महादशा का पता लगाती है। इसलिए मित्रों अगर आपके शरीर में भी यह संकेत दिखाई दे तो मित्रों यकीन मानिए कि आपके ऊपर शनि की महादशा चल रही है। मित्रों अगर आप पर भी शनि की महादशा चल रहा है तो आपको अपना खान पान की आदतें बदल जाती है। जैसे मित्रों आप अचानक से तीखा, कड़वा, मांसाहारी खाना काफी पसंद करने लगते हैं। मित्रों नशे करने की तरफ रुचि बढ़ने लगती है। आपके व्यवहार में एक अलग ही अंतर आने लगता है और जूते चप्पल टूटने या खोने लगते हैं। जी हाँ मित्रों, आपकी आदतों में अचानक से ऐसे परिवर्तन आएगा, आप अपने आप पर विश्वास भी नहीं करेंगे कि यह मैं सब क्या कर रहा हूँ। ऐसी आदतों का आपसे पाला पड़ेगा मित्रों, जो आदतें आप में पहले कभी थी ही नहीं। सारी बुरी आदतों आपके शरीर में आ जाएगी। आप अकेले रहना पसंद करेंगे, छोटी-छोटी बातों पर चिड़चिड़ापन करेंगे, जुएं सट्टे आदि गलत लतों में आप अपने आप को बोने लग जाएंगे।
साथ ही मित्रों, आप देखेंगे कि आपके कमर में दर्द और आंखों के रोग होने लगते हैं। आपके बिजनेस में लगातार नुकसान होते रहता है और शरीर जो है वह हमेशा आलस्य से भर जाता है। मित्रों, आप देखेंगे कि आपको किसी भी काम में मन नहीं लगेगा। आप कोई भी काम करने जाएंगे तो मित्रों आपको पहले से ही ऐसा लगेगा कि मैं इस काम में सफल नहीं हो पाऊंगा या यह काम मेरे लिए बना ही नहीं है। तरह तरह के नकारात्मक विचार आपके दिमाग में आने लगेंगे और फिर आप जैसा सोचेंगे वह वैसा ही और होता जाएगा। इसके साथ ही जीवन साथी से संबंध खराब होने लगते हैं, दोनों के बीच में बनती नहीं है, साथ ही छोटी मोटी नोकझोंक होती रहती है और कभी-कभी तो मित्रों तलाक जैसी स्थिति भी बन जाती है। मित्रों, कोर्ट कचहरी के चक्कर लगने लगते हैं। आप देखिएगा कि बेवजह के कलंक लगने का खतरा रहता है, कहीं से बदनामी का डर का खतरा रहता है, तो कहीं से कुछ ऐसे कारनामे आपके ऊपर आ जाते हैं जो आपने कभी किए भी नहीं हैं। और मित्रों, कर्जा उतारना मुश्किल हो जाता है। जी हाँ, ध्यान से सुनिएगा कि अगर आप कर्जे में हैं और अगर आपके ऊपर शनि की महादशा चल रही है तो आप कर्जे की पाई पाई उतारने में अपना सर्वस्व न्योछावर कर देंगे। साथ ही मित्रों, आप देखेंगे कि किस तरह से आप अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। मित्रों, अगर आपके ऊपर भी शनि की महादशा चल रही है तो आपको जरूर ये संकेत मिलेंगे। और अगर मित्रों आप हम आपको कुछ उपाय भी बताने वाले हैं तो उन उपायों को आप शनि की महादशा में भी अवश्य कीजिएगा ताकि आप पर शनिदेव का प्रकोप कम हो और शनिदेव आपसे प्रसन्न हो। मित्रों, आपको श्री हनुमान जी का पूजन विशेष रूप से करना चाहिए। आपको शनिवार को हनुमान जी के मंदिर पर जाना चाहिए, दीपक लगाना चाहिए और हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। इससे मित्रों आपके ऊपर शनि की महादशा का प्रकोप कई हद तक कम होगा। साथ ही मित्रों, आप रोटी पर सरसों का तेल लगाकर गाय या कुत्ते को खिला देना है। इससे भी मित्रों यह उपाय आपके लिए कई हद तक कारगर साबित होगा। साथ ही मित्रों, शनिवार के दिन आप एक काम कीजिएगा कि पीपल के पेड़ की पूजा करना है और पीपल के पेड़ पर तिल और सरसों का तेल चढ़ाना है और शनि मंत्रों ओम स शनिश्चराय नमः और शनि स्तोत्र का नित्य जाप करना है। मित्रों, शनि की शांति के लिए नीलम को धारण करने का भी विधान है। विशेषज्ञ की सलाह पर ही इसे धारण करें। तो मित्रों, वीडियो में बताई गई सारी जानकारियां आपको शास्त्रों पर आधारित है, इसलिए मित्रों बातों की आपको अपने जीवन में उतारने से पहले अपने आसपास के किसी ज्योतिष या विशेषज्ञ से आपको सलाह जरूर लेना है। तो मित्रों वीडियो की जो समाप्ति है वह यहीं पर होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो मित्रों आप सभी से विनम्र अनुरोध करते हैं कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका मित्रों बहुत बहुत धन्यवाद। और कमेंट बॉक्स में आप सभी तीन बार जय शनिदेव, जय शनिदेव, जय शनिदेव अवश्य लिखिएगा। शनिदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे, आपके जो भी जीवन में दुख दर्द है उन्हें दूर करेंगे। और मित्रों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा, वह पास में वह घंटी भी दबाकर हमारे यूट्यूब चैनल से आप सभी मित्रों अभी जुड़ जाइएगा।